गुरु देव के पदपंकज सिरना सुमिरा मात सरस्वती हम पर हो सहा मात पिता के वंदना करते बारं बार गुरु जन प्यारे शोता जन मम पर हो सहा गुरु जन प्यारे शोता जन प्यारे शोता जन मम पर हो सहा ने लिख डाले लिखने वाले ने लिख डाले शिव की अहर कहानी कहानी रीजी तो सुर असुर ना देखे ऐसे ओ घरदानी सदा शिव रीधी तो सुर असुर ना देखे ऐसे ओ घरदानी सच कहते मैं अधिक ही भोले सच करके है अधिक बोले तो मेरे नात भबानी भबानी रीजे ओ सुर असुर ना देखे ऐसे ओ घरदानी साइदा शिवरी जे सुर्य असुर्य ना देखिये ऐसे ओह भड़ दाने आप सबने भस्मा सुर्गी कथा को सुना होगा जिसमें वे भगवान संकर जी का कठोर तब करता है भगवान संकर जी से वर्दान मानता है कि अगर वो किसी के माथे परसा अपना हाथ रखते तो वे भस्म हो जाए भगवान शंकर कहते हैं तथास को और फिर वो क्या कहता देखे हे भगवान यदि आपने मुझे ये आश्रवा दे दिया है जिसका क्यों न परिक्षन कर लिया जाए और वे कहता है मैं अपना हाथ आपके सिर्पर रखूँगा और देखूगा आपका वज़न सही है या जूटा है भस मासूर पर क्रिपा लुटाई अपनी भीपता आप बुलाई अपनी भीपता आप बुलाई हरी ने हरी की रख्षा की दब बन कर नारी सुहानी सुहानी मेरी जें तो सुर्य असुर्य ना देखें ऐसे ओ घड़दानी सदा शिवरी जें तो सुर्य असुर्य ना देखें ऐसे ओ घड़दानी आत्में असुर्य और देखतां के पीछ की यूद्ध के बारें बहुत कुछ सुना होगा इसी की एक और कहानी है कि असुर्य और देखतां के बीच सागर्मन्धन होने की बात सुझी सागर्मन्धन से कई चीजे निकली खीरे, मोती, जवाहिराथ, अमरित निकलने की प्रतीक्षाथी अमरित निकलने से पहले उसमें से क्या निकला? विश निकला जिसकी वज़े से अगर उसका एक बोंद भी प्रिथवी पर गिर जाता तो हमारे प्रिथवी जल कर भस हो जाती उस प्रिथवी की रक्षा के लिए भगवान शंकर ने आ गया कर उस वृष को अपने उपर धारन किया था उन्होंने पिया था, इसी वज़े सुनका कंठी नीला हो गया और उसे हम उस दिन से भगवान शंकर को नील कंठी रूप में जानते हैं तो सुनिए सिंधों से निकला करल बचाया सिंधों से निकला करल बचाया सिंतु से निकला करल पचाया श्रिष्टी को जलने से बचाया श्रिष्टी को जलने से बचाया श्रिष्टी को जलने से बचाया हर ने हर पीछे तो असुर असुर ना छोड़े ऐसे ओ घड़दानी सैदा शिवरी जे तो सुर असुर ना देड़े ऐसे ओ खड़दानी हमारे शंकर भगवान जोकी एक लोटे पानी से ही मान जाते हैं एक लोटा पानी चड़ाया भगवान शंकर को रिजा लिया देखिए भगवान शंकर ने अपनी जटाओं में पूरी गंगा को समा रखा है यदि वे अपनी सारी जटाओं खोल दे तो गंगा की वज़े से पूरी स्रिष्टी धरशाई हो सकती है इसलिए भगवान शंकर को कहा जाता है कि उन्हें जल बहुत प्रिया है शिव जी को चल अधिक सुहाए भिरते हैं गंगा सिर पे उठाए पिरते हैं गंगा सिर पे उठाए जो मागो परदान में दे दे जो मागो परदान में दे दे पालुटिया भरवानी सदाशिव रीजे तो सुर असुर ना देखे ऐसे ओ घरदानी सदाशिव रीजे तो सुर असुर ना देखे ऐसे ओ घरदानी रीजे तो सुर असुर ना देखे ऐसे ओ घरदानी सदाशिव रीजे तो सुर असुर ना देखे ऐसे ओ घरदानी सुर ना देखे सुर ना देखे